ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी भ्यो नमः। भक्तों, मां लक्ष्मी की आराधना का विशेष दिन होता है शरद पूर्णिमा का दिन, जिस दिन मां लक्ष्मी का विधि विधान के साथ पूजन करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। मां लक्ष्मी जो अपने हर स्वरूप में अपने भक्तों का कल्याण करती हैं, श्री रूप में कमल पर विराजमान हैं और लक्ष्मी रूप में भगवान विष्णु के साथ हैं। भूदेवी के रूप में पृथ्वी की देवी हैं और श्री देवी के रूप में स्वर्ग की देवी हैं। अर्थात एक ओर उर्वरा शक्ति से जुड़ी हुई हैं और दूसरी ओर महिमा और शक्ति से जुड़ी हुई हैं। अष्टलक्ष्मी स्वरूप में जो अपने भक्तों के सभी मनोरथों को पूर्ण करती हैं, जहां पर वे आदि लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वीर लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी और विद्या लक्ष्मी का स्वरूप धारण करती हैं। पुराणों के अनुसार लक्ष्मी जी के आठ अवतार बताए गए हैं, जिनमें महालक्ष्मी जो बैकुंठ में निवास करती हैं, स्वर्ग लक्ष्मी जो स्वर्ग में निवास करती हैं, राधा जी जो गोलोक में निवास करती हैं, दक्षिणा जो यज्ञ में निवास करती हैं, गृह लक्ष्मी जो गृह में निवास करती हैं, शोभा जो हर वस्तु में निवास करती है, सुरभि अर्थात रुक्मिणी जो गोलोक में निवास करती हैं और राजलक्ष्मी अर्थात सीता जी जो पाताल और भूलोक में निवास करती हैं। भक्तों, मां लक्ष्मी के प्रकाट्य से संबंधित दो प्रकार की कथाएं मिलती हैं। एक समुद्र मंथन से प्रकट हुई मां लक्ष्मी है और दूसरी विष्णुप्रिया मां लक्ष्मी है। समुद्र मंथन में मां लक्ष्मी का प्रकाट्य हुआ था, जहां पर उन्होंने हाथ में स्वर्ण से भरा हुआ कलश लिया था। उनके वाहन को सफेद हाथी माना जाता है और मां लक्ष्मी के चार हाथ बताए गए हैं। ये चारों हाथ एक लक्ष्य और चार प्रकृतियों अर्थात दूरदर्शिता, दृढ़ संकल्प, श्रमशीलता और व्यवस्था के प्रतीक हैं। वहीं दूसरी ओर विष्णुप्रिया मां लक्ष्मी भृगु ऋषि की पुत्री थीं। उनकी माता का नाम ख्याति था। तो अनेक स्वरूपों को धारण करके हर स्वरूप में अपने भक्तों को मनोवांछित फल प्रदान करती हैं मां लक्ष्मी। और शरद पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए, उनकी कृपा पाने के लिए शरद पूर्णिमा की कथा का श्रवण बहुत महत्वपूर्ण होता है। वही कथा हम आपके लिए आज यहाँ पर लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बोलिए लक्ष्मी मैया की जय।
एक साहूकार था, उसकी दो पुत्रियां थीं। दोनों पुत्रियां पूर्णिमा का व्रत रखती थीं, लेकिन बड़ी पुत्री पूरा व्रत करती थी और छोटी वाली अधूरा व्रत करती थी। अब इसका परिणाम ये हुआ कि छोटी पुत्री को संतान पैदा होते ही मर जाती थी। उसने पंडितों से इसका कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि तुम पूर्णिमा का अधूरा व्रत करती थी, जिसके कारण से तुम्हारी संतान पैदा होते ही मर जाती है। पूर्णिमा का पूरा व्रत विधि पूर्वक करने से तुम्हारी संतान जीवित रह सकती है। उसने पंडितों की सलाह पर पूर्णिमा का पूरा व्रत विधि पूर्वक किया। बाद में उसे एक पुत्र पैदा हुआ जो कुछ दिन बाद ही मर गया। उसने लड़के को एक पाटे पर लिटाकर ऊपर से कपड़े से ढक दिया। फिर बड़ी बहन को बुलाकर लाई और बैठने के लिए वही पाटा दे दिया। बड़ी बहन जब उस पर बैठने लगी तो उसका लहंगा बच्चे को छू गया। बच्चा लहंगा छूते ही रोने लगा। यह देखकर बड़ी बहन नाराज होकर छोटी बहन से बोली कि तुमने बच्चे को यहाँ सुलाया और मुझे भी यहीं बैठने को कह दिया। अगर अभी इसे कुछ हो जाता तो मुझ पर कलंक लग जाता। तब छोटी बहन बोली, दीदी ऐसा नहीं है, ये बच्चा तो पहले से ही मरा हुआ है, आपके पल्ले को छूते ही ये जीवित हो गया। ये तो आपके भाग्य से जीवित हुआ है और आपके पूरे विधि विधान से व्रत करने के कारण ये जीवित हुआ है। इसके बाद पूरे नगर में ढिढोरा पिटवा दिया गया कि पूरे नगरवासी पूर्णिमा का व्रत अवश्य करें। तो ये थी शरद पूर्णिमा की कथा। माँ लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहे, जीवन सुखमय हो, धन धान्य से संपन्न हो। शरद पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। नमो नारायण।